यह मीवन मॉडल क्यूटेन है इसमें सॉप्टर के दिक्कत था तो सॉप्टर फ्लेशिंग करने के बाद यह फारपी मागने लगा है तो आज मैं इसे फारपी बाइपास करूंगा कोड़driving करें कि मैं इसे कर रहा होनी रहा था और यह उन्ती से का रहा था उससे भी नहीं हो रहा था फर्रापी इसका द्रप्ति कोड़ा इसी से बाइपास करूंगा तों से और तो व्युदियो को पूरा देखना में नाश में बताऊंगा कैसे से धर् היim से When q advice kट को निकालते हैं पहले में इसे बाइपास कर Luna हि उसके भाएपास करने बाद में बताऊंगा कैसे को निकालते हैं क्या क्या जरूरत पड़ता है और इसकेटर को इसकेटर फाइल से निकालने का तरीका बताऊंगा मैं पूरा डेटियर बताऊंगा वीडियो को पूरा देखना कि आज मैं यह इस प्रस्ट टूल से इसे फारपी को बाइपास करके दिखाऊंगा देखिए इसकेटर फाइल को भी ले लेना है कि सेलेट कर लेना है क्यूटेंड नियू फोल्डर में मैं रखाऊंगा उसे यहां से ले लेना है कि इसकेटर फाइल को भी ले लेना है अब प्र लूडर को अंतिक कर देना है कर remembrance जंडा में निकालते हैं निकाल देना है यह फून लाकने के बाद है मैं इस प्रिजावं यह मैं बताओं। पूरा पहले मैं fi pmayınay पास करदेता हूं त्शिछ और परस्टोल से भी बताउंगा कि इसे स्केेटr seperti ऐस इभाज से यह फार्पी कोड कौक कैसे निकालते हैं निकालते हैं पूरा डिटेल में रटाऊंगा और सब्सक्राइब कोई भी मॉडल है दो उसका भी निकाल सकते हैं लिएध फ्रe फार्पी कोड निकाल सकते हैं तो memang मेंपेष्ट कर देना है उसके बाद में वेलूम पले सो मायने दुनों दबा कर केबल को लगा देना है यह पांस से छे सिकंड में अनलाक हो जाएगा फारफी फॉर्मिट ओके लिखकर आ गया है यह फारफी वाइपास हो गया है विडियो को पुरा देखना मैं इसे पुरा दिखाने के बाद बताओंगा कि सिकेटर फाइल के से कैос हो रहा है यह इसे यह भायपास नहीं नर्मला उर्मिट वाइपास से ब्हायपास हो रहा था तो मैं इसे scatter file से इसका FRP code ने निकाल कर bypass किया हूँ तो वीडियो पूरा देखना तो मैं बताऊँगा वीडियो पूरा इसी दिखाने के बाद है last मैं बताऊँगा कि कैसे निकालते हैं scatter file से FRP code आल मॉडल का भी FRP code निकाल सकते हैं scatter file है आपके पास जो सेम फलस फाइल चाहिए सेम मॉडल का तो इसमें scatter file में FRP code रहता है और farmer code भी रहता है बस कैसे निकालते हैं यह बताऊँगा मैं कि इसी वीडियो में है अब यह बाइपास हो गया है कि इसका मॉडल दिखा दे रहा हूं कौन सा मॉडल है कौन सा वर्जन है कि अब आट में जाना है उसके बाद में पता चल जाएक कौन सा मॉडल है यह क्यूटन है इसका वर्जन 9 वर्जन है यह नीचे अब इसके बाद में बताऊंगा कि कैसे फार्पी कोड निकालते हैं इसके अटर फाइल से कि सबसे पहले यह नोट पैड है एक अप्लिकेशन है इसा डाउलोट कर लेना है और मैं इसे डाउलोट कर लिया हूँ यह फाइल भी डाउनलोट कर लिया हूं तो यह नोट पैड ओपन कर लेना है, उसके बाद में यह फाइल में जाना है, जो फाइल है अपके पास, उसको एक स्टेट कर लेना है, तो मैं एक स्टेट कर लिया हूँ, उसके बाद में इसमें अंदर जाना है, इस केटर फाइल को देख लेना है, उसके बाद में इस केटर फाइल को select करके इसे notepad में ले आना है इसमें छोड़ देना है इसका पूरा फाइल में आ जाएगा उसका में देखना है यह बता रहा है MTK CPU कौन सा CPU लगा Payset, SCE लगा है इसमें यह बता रहा है उसके बाद में यह search में जाना है find में जाना है इसे cut कर देना है इसमें लिखना है FRP उसके बाद में यह दिखा रहा है इसमें partition में फार पी इसके नीचे जो रहता है यह उपर वाला इसके बाद में यह प्रेस टूल उपन कर लेना है इसमें scatter select कर लेना है सबसे पहले तु कि फाइल सेट करना है जिसा फाइल का Nie Bunu By-P maps करना है और उसी फाइल जो निकाल कर को निकालते हैं कॉट उसी फाइल को scatter फाइल लेना है पर लोटर को अंचिक कर देना है उसको फॉर्मिल जाना है मेनूल पर जाना है उसे बाद में आ जाए गए इसके बाद में जो यह उपर वाला है इस उपर वाला दो कि उपर जो दो कोड है इस सेम ही सेम है तो इसे इस शेट करेंगे एक तो दोनों सपenan pag तो इससे कापी कर लिएना है एक शेट करएंगे तो दोनों सपने सेट होग firms में उसे में恭喜 से में न य वह इस steht कर दे देना है उसके बाद में ये नीचे वाला जो है साइज वाला ये पार्टिसन साइज वाला ये नीचे वाला ले लेना है उसके बाद में इसे कॉपी करके फॉर्मिट लेंथ वाले में पेश्ट कर देना है कि पिश्ट कर देना है उसके बाद में इस्टार्ट प्योक्र कर देना है और विलूम अप उससे मुबाईल को स्वीच आप करके बंद करके विलूम अप और डाउन दोनों दबाकर कि याल लगा देना उसके पान्स से च्छे सेक्ट में अननाख हो जाए गा तो आल-मोडल का भी स्केटर से निकाल सकते रपी कोड और पारमेट कोड में निकाल सकते हैं क्योंकि फारमेट वाले में जो जहां पर फार्पी लिकते प था वहां पर यूजर डाटा लिखना है तो format code निकल जाएगा तो यही नोट डाउनलोड करना है इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और फाइल भी कहीं से डाउनलोड कर सकते हैं फाइल का भी दे दोंगा इसका